नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS, मैं हूं सुरेश शास्त्री। जैसा कि आप लोग देखते हैं कि हमेशा हम अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों को मेष राशि से लेकर मीन राशि तक के बारे में हम बताते हैं कि कैसा जाने वाला है आज का दिन और क्या करें उपाय जिससे और बेहतर जाए आपका दिन। तो यानी कारण और निवारण दोनों साथ में लेकर चलते हैं। उसके साथ साथ में जब भी कोई ग्रह बदलता है, कोई ग्रह की स्थितियां कैसी होती हैं, उनके बारे में भी हम आप लोगों को जानकारी देते रहते हैं। तो अब हम शुरू करते हैं खासतौर पे मेष राशि से। मेष राशि वालों के लिए आज का दिन कई खुशनुमा पल लेकर आएगा। कोई बड़ी योजनाओं और विचारों के जरिए आपका ध्यान आकर्षित कर सकता है। क्या उपाय करें जिससे योजनाएं आपकी बहुत जल्दी साकार हो? आज के दिन भगवान शिव की आराधना करने से लाभ मिलेगा। शुभ रंग आपका आसमानी है और शुभ अंक आपका छह है। बात करते हैं अब हम वृषभ राशि के बारे में। वृषभ राशि के जो जातक हैं उनके लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। इस राशि के जो लोग बिजनेस करते हैं आज उन्हें धन लाभ होने के चांस बन रहे हैं। साथ ही जो लोग बेरोजगार बैठे हैं आज उन्हें रोजगार मिलने की संभावना है। क्या करें उपाय जिससे दिन बेहतरीन जाए? आज के दिन गाय को गुड़ खिलाने से आपको बहुत बड़ा लाभ होगा। शुभ रंग आपका संतरी है और शुभ अंक आपका नौ है। बात करते हैं हम मिथुन राशि के बारे में। मिथुन राशि के जातक अगर आज किसी सामाजिक समारोह में जाने की सोच रहे हैं तो अवश्य जाएं। धार्मिक यात्रा की रूपरेखा बनेगी। कार्यों के प्रति आपका समर्पित भाव सफलता दिलाएगा। क्या करें उपाय जिससे बढ़िया दिन जाए? आज के दिन गौशाला में जाकर के गाय को हरा चारा खिलाने से आपको लाभ मिलेगा। शुभ रंग आपका हरा है और शुभ अंक आपका एक है। बात करते हैं अब हम कर्क राशि के बारे में। कर्क राशि वाले जातक आज लंबे अरसे को मद्देनजर रखते हुए निर्वेश करें। परिवार के सदस्यों की सेहत से जुड़ी दिक्कतें आपको मानसिक परेशानी दे सकती है। क्या करें उपाय जिससे दिन बढ़िया जाए? आज के दिन गौशाला में जाकर गाय को पूड़ी और हलवा खिलाने से आपको लाभ मिलेगा। शुभ रंग आपका सफेद है और शुभ अंक आपका आठ है। बात करते हैं हम सिंह राशि के बारे में। सिंह राशि वाले जातकों के लिए आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए अच्छा रहेगा। आज दूसरों की परवाह करने के लिए अपनी इच्छाओं का बलिदान ना करें। जो कार्य आपको अच्छा लगे वही करें। क्या करें उपाय जिससे दिन बढ़िया जाए? आज के दिन माँ गौरी की आराधना करने से आपको लाभ मिलेगा।
शुभ रंग सलेटी है और शुभ अंक आपका सात है। बात करते हैं अब हम कन्या राशि के बारे में। कन्या राशि वाले जातकों को आज यदि घर पर कोई पुरानी कीमती वस्तु पड़ी है तो उसे बेचने का विचार मन में आ सकता है। भूमि संबंधी मामलों में राहत मिलने की संभावना है। घर वालों का आपके प्रति विश्वास बढ़ेगा। क्या करें उपाय जिससे दिन बढ़िया जाए? आज के दिन कन्या को वस्त्र दान करने से आपको लाभ मिलेगा। शुभ रंग केसरी है और शुभ अंक आपका छह है। बात करते हैं अब हम तुला राशि के बारे में। तुला राशि के जातक व्यापारी हैं तो बाजार में आपको लेकर बातें होंगी और छवि को नुकसान पहुंचेगा। आप इसको लेकर चिंतित भी रह सकते हैं और मानसिक तनाव भी हो सकता है। क्या करें उपाय जिससे दिन बढ़िया जाए? आज के दिन किसी गरीब को नीला वस्त्र दान करने से आपको लाभ मिलेगा। शुभ रंग नीला है और शुभ अंक आपका चार है। बात करते हैं हम वृश्चिक राशि के बारे में। वृश्चिक राशि वाले जातक अगर कॉलेज में हैं तो अपने सीनियर का सम्मान करें, क्योंकि वह आपके बहुत काम आएंगे। किसी काम में फंसे हुए हैं और वह पूरा नहीं हो पा रहा है तो आज के दिन सफलता, उसमें सफलता मिलेगी और वह आसानी से पूरा हो जाएगा। आज क्या करें उपाय? आज के दिन हनुमान चालीसा का पाठ करने से आपको लाभ मिलेगा। शुभ रंग आपका पीला है और शुभ अंक आपका नौ है। बात करते हैं अब हम धनु राशि के बारे में। धनु राशि के जातक यदि कुछ समय से किसी के साथ प्रेम संबंध में हैं तो घर में किसी सदस्य को आपके प्रेम संबंधों के बारे में पता चल सकता है। हालांकि भविष्य की दृष्टि से यह आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक आपका पांच है और शुभ रंग जो है आपका वो गुलाबी है। बात करते हैं अब हम मकर राशि के बारे में। मकर राशि वाले जातक आज मानसिक अशांति के लिए तनाव के कारणों का समाधान करें। आर्थिक तंगी से बचने के लिए अपने तयशुदा बजट से दूर ना जाएं। पारिवारिक तनावों को अपनी एकांगता भंग ना होने दें। क्या करें उपाय जिससे दिन बढ़िया जाए? आज के दिन भगवान शिव को सफेद फूल चढ़ाने से आपको लाभ मिलेगा। शुभ अंक आपका तीन है और शुभ रंग आपका भूरा है।
बात करते हैं कुंभ राशि के बारे में। कुंभ राशि वाले जातकों के लिए आज का दिन खुशियों भरा रहने वाला है। आज आपको कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। आज आपके पारिवारिक जीवन में भी खुशियों का माहौल बना रहेगा। किसी प्रिय मित्र से मिलने का योग बन सकता है। क्या करें उपाय जिससे दिन बढ़िया जाए? आज के दिन पीपल के पेड़ को जल देने से आपको लाभ मिलेगा। शुभ रंग आपका भूरा है और शुभ अंक आपका दो है। बात करते हैं मीन राशि के बारे में। मीन राशि वाले जातकों के लिए आज का दिन आर्थिक दृष्टिकोण से इतना अच्छा नहीं बीतेगा। व्यापार में आय उतनी नहीं होगी, लेकिन उसकी तुलना में खर्चे अत्यधिक बढ़ जाएँगे। ऐसे में परेशान होने की के बजाय धैर्य से काम लें। क्या करें उपाय जिससे दिन अच्छा जाए? आज के दिन चने की दाल मंदिर में दान करने से आपको लाभ मिलेगा। शुभ रंग महरून है, शुभ अंक सात है। जैसा कि आप लोगों ने देखा कि हमने आप लोगों को बताया कि 12 तारीख को राहु और केतु बदल गया है। जैसे कि मेष राशि, जैसे कि तुला राशि, जैसे कि वृश्चिक राशि, जैसे कि कुछ ऐसी राशियाँ चल रही हैं जिन राशियों के जातक एक तरीके से डिप्रेशन में आ गए हैं, उनको मानसिक अशांति बन गई है, कहीं ना कहीं उनके नाम को लोग बदनाम करने में लग गए हैं, क्योंकि कुंडली में राहु की युक्ति देखा जाता है। राहु एक ख्याति प्राप्त ग्रह है। राहु और शुक्र हमेशा ख्याति प्राप्त ग्रहों में आते हैं। अगर इस प्रकार से किसी भाई के साथ ऐसा हो रहा है जो डिप्रेशन से जैसे चीजों से झेल रहे हैं या उनको अनिद्रा से संबंधित बीमारी आ गई है, रात में नींद नहीं लगता है, तो उनको दो उपाय करना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये समय 18 महीने के लिए है, कोई एक दो महीने के लिए नहीं है। तो इसलिए उपाय करना चाहिए। उपाय करने में किसी भी प्रकार का कोई जो है शर्म और संकोच नहीं करना चाहिए कि मैं इनको नहीं मानता हूं। आज, आज बड़े-बड़े वैज्ञानिक चाँद तक पहुंच गए, मंगल तक पहुंच गए, शुक्र तक पहुंच गए, राहु केतु तक को छायाग्रह मान लिया, सब कुछ उन्होंने रिसर्च कर लिया है। तो इसलिए इसमें आप लोगों को थोड़ा सा भी मतलब जो है इसमें परहेज करने की जरूरत नहीं है। तो आपको दो उपाय करना चाहिए। अगर ये दो उपाय आप करते हैं तो अगर किसी को भी डिप्रेशन जैसा चीजें हो रहा है तो डिप्रेशन से दूर हो जाएँगे। सबसे पहला नंबर उपाय क्या करना है कि उनको बुधवार के दिन उड़द की बड़ी, मतलब उड़द का पकोड़े बनवा करके और गरीब विकलांग लोगों में बांट देना चाहिए। पहला उपाय ये करना है। दूसरा उपाय उनको ये करना है कि सौंफ लेना है, उनको 100-150 ग्राम सौंफ ले लो और उसे पीले कपड़े अथवा सफ़ेद कपड़े में बांध करके और उसे अपने तकिया के नीचे रख करके रात को सोएं। इससे क्या होगा कि आपका जो मन में बेचैनी है वो बेचैनी दूर हो जाएगी और आपका जो अनिद्रा से संबंधित बीमारी है ये दूर हो जाएगी और आपको बहुत बढ़िया नींद आएगी। अन्यथा अगर आप ऐसा कोई उपाय नहीं करते हैं तो आपको नींद की गोली खा करके नींद लेना पड़ेगा। तो इसलिए हम आपको हमेशा जब जब ग्रह बदलते हैं तब तब हम आपको ऐसी चीज़ें बताते हैं कि आप इनको उपाय करके और अपने जीवन को बढ़िया बना सकते हैं, बहुत अच्छा सुचारू ढंग से चला सकते हैं। तो दर्शकों, जैसा कि मैंने बताया, आप लोग इसको जरूर करिएगा और बाकी देखते रहिए हमारा TNP NEWS। हम अपने प्रोग्राम में आपको ऐसे ही अच्छी अच्छी चीज़ें रिसर्च कर करके हम आपको आगे भी बताते रहेंगे। तो इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें, अपने मित्रों को भी भेजें और उनसे बोलें ये उपाय ज़रूर करेंगे। तो दोस्तों, अब हमको दें इजाज़त, फिर हम आपको मिलेंगे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम।